धारा 370 ऐसी धारा थी कि उसके रहते हुए कश्मीरी लोग जब हम लोग जाते थे तो हम लोगों कहते थे हिंदुस्तान से आयो मदलब वो अपने को हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं मानते थे तो वो हटनी जरूरी थी वो हटाते वक्त दिल्ली डरती थी कि पता नहीं क्या होगा जब ये सुरसुराट चली कि शायद हटेगी तो महबुराब मुफ्ती ने बयान दिया कि खून की नदियां बह जाएंगी फारुक अब्दुल्ला ने बयान दिया कि तिरंगा पकड़ने वाला हैं नहीं मिलेगा अगर 370 रटाई बलके वो तो इतनी दूर तक गए कि प्रधानमंतरी के पिता जी की भी हिम्मत नहीं है कि इसको छेड़ दे मेरे से पूछा गया मैंने का आप इसको हटाओ मैं देखता हूँ मैंने वहां काम कर रखा था लोगों मैं मैंने लोगों को समझा रखा तक ये नेता इनके बच्चे तो लंदन में पढ़ते हैं तुम्हारे बच्चे लड़के मर जाते हैं कोई इनके लिए जगडा करने की जरूरत नहीं है और आप हैरत करोगे कि जिस दिन 370 हटी है ये तीनों चीफ इनिस्टर हम लोगे ने गिरफतार कर नजरबंदी करे थे गिरफतार तो क्या एक चिडिया नहीं बोली और पूरे प्रोसेस में हमको एक गोली नहीं चलानी पड़ी कोई इनके साथ खड़ा नहीं हुआ सब भारत के साथ खड़े रहे और दिल्ली में ये भी डर था कि कहीं पुलिस रिवोल्ट ना कर दे मैं कश्मीर की पुलिस के लिए बहुत काम किया था और मैं उनकी तारीफ करूंगा कि इद का मौका था एक सिपाही में भी छुटी नहीं मांगी उस दौरान में सब ने पुलिस लाइन में इद मनाई तो कोई बगावत दिल्ली के खिलाफ नहीं हुई और ठीक ठाक होके तीन सो सत्तर हट गई अब मैं जब गुवा में था तो मेरा इंट्रू करने एक सुदर्शन टीवी वाला आ गया बाकी चीजों पर बातचीत हुई गुवा के बारे में लेकिन उसने ये लिख दिया इंट्रू में ये कह दिया कि सत्ताल में लिख जी जो तीन सो सत्तर हटाने के लिए जिम्मेवार हैं उन से मैंने बातचीत की अगले इदन मुझे प्रधानमंती ने खुद फोन उठा के करा अरे भई फिर बोल दिया आप कश्मीर के बारे में मैं गा साथ मैं तो नहीं बोला कहने दिया उसने ऐसे ऐसे बोला मैं का बोल दिया होगा पर मैंने नहीं कहाई है कि मैंने हटाई मैं तो यहीं कहूंगा आपने हटाई कि आज के बाद अगर कश्मीर पे कुछ बोलोगे तो मेरी तुम्हारी मुलाकात नहीं होगे ये शब्द थे पुर्धान मंत्री के मैंने का मैं कौन मरा जा रहा हूं साथ मुलाकात के लिए लेकिन मैंने बोला नहीं खैर वो बात आई गई होगी उनको एक रंजिश हो गई वहाँ गोवा में बहुत करप्शन था मैंने शिकायत की के साथ ये चीफ फिनिस्टर की बीबी अलग पैसे मांगती है चीफ फिनिस्टर अलग मांगता है लोग तंग है तरही मची हुई है तो उसे हटाने के बज़ाए मुझे ही हटाके में एक खाले भेज़ दिया मैं ये भी नहीं मांता हूँ कि ये ब्रस्टाचार के खिलाप है और अब जो ताजा है जो आखिरी बात कह रहा हूँ मैंने वहाँ का ये बताया था कि दो मामलों में 500 करोड रुपे की रिश्वत थी जो मैंने दोनों मामले कैंसल कर दिये थे उसमें मैंने नाम बताए लेकिन CBI इंक्वारी कराके उनकी जाँच नहीं हो रही है उनसे पूश्टाच नहीं हो रही है मेरे से दो बार पूश्टाच हो चुकी है और मेरे स्टाफ के सारे लोगों के फॉन लेके चले गए दो दिन उन से पूश्टाज की जम्मू में मतलब कुल मिला के दुनिया में आपने सुना कि जो शिकायत करता है उसकी जांच होगी या जिसकी शिकायत हो रही है उसकी जांच होगी और तलाश में ये थे के मेरे हाँ कुछ मिल जाए तो मुझे बंद कर दें लेकिन मैं ये जो जाट चेतना है इसकी ताकत पे जिन्दा हूँ उनको ये पता है कि जिस दिन इसको हम गलत तरीके से हाँ मेरे में कोई कमी यो मुझे उठा के बंद कर दें लेकिन मैंने जिन्दगी में कोई ऐसा काम नहीं किया कि मुझे आप बंद करें और अगर इन्होंने छेडा तो चार स्टेट में है हम छिलर साथ आप जैसे नेताओं की सपोर्ट से चार स्टेट में आग लग जाएगी कुछ नहीं होगा तो मैं आप सब का बहुत आभारी हूँ आप से हमें ताकत मिलती है लड़ने की आप से हिम्मत और होसला मिलता है बहुत बहुत शुक्री आप लोग आए और मैं फिर दोरा हूँ मैला सिक्षा की बात कह रहे हैं तो बहुत आपके हैं काफी है महिला सिक्षा और अभी जो हमारी लड़की आरेस में आई हैं इतना परिवर्तन हुआ है कि जो ठागुर साब उनके सामने हमारा दुला घोडी पे नहीं बैठता था वो भी हमारी आरेस लड़की को देखके खड़ा हो जाता है हाथ जोड़के और खमा गणी कहता है तो महिला सिक्षा को बढ़ाई ये चुक्के महिला का शशक्ति करन ना दहेज से है ना उसके हस्वेंट की दौलत से है ना उसके पिताजी की दौलत से है उसकी एजूकेशन से है और वो उसको आगे बढ़ाएगा एक मैं और निवेदन करूं अमेरिक की एक Foreign Secretary थी Condalisa Rice दुबली पतली शक्ल सूरत में निहाज साधारन लेकिन लीबिया का जो तानाशा था गद्दाफी जब वो मारा गया और उसके दफ्तर को रेड किया भी द्रोहियों ने तो उसमें एक डाइरी मिलती है उसमें वो लिखता है कि मुझे बहुत आनंद आता है जब Condalisa Rice Little Condi लिखा है उसको चुके दुबली पतली थी Little Condi अरब शेखों को धमकाती है वो अरब शेखों को अमेरिका की ताकत पे धमकाती थी और अमेरिका की ताकत उसको तालीम की वजह से मिली थी तो तालीम इतनी कासा दस-दस कमरे एक आदमी है घर में और मकान दस कमरे का बनाते है और बच्चों को तालीम में खर्चा नहीं करते हैं तो इन चीजों पे मत खर्चा करो तु भोज पे मत करो, दहिज पे मत करो मकान बनाने पे मत करो मैं तो Governor भी रह लिया MP MLA भी रह लिया अब भी दिली में दो कमरे के फ्लैट में किराय के में रह रहा हूँ मकान कोई ताकत नहीं होते बलके मेरी ताकत है ये के मेरे पर कुछ नहीं है वो होता तो मैं नहीं लड़ पाता नरें मोदी से मुझे फिक्स कर देते ED भेज देते, income tax भेज देते तो मैं आपसे निवेदन करूँगा कि एक तो बच्चों की तालीम कराओ और ये हमारा दुरभाग है कि राजस्थान में हमारा इतना नंबर है इतनी वोट हैं, इतने हमारे MLA चुन के आते हैं लेकिन आज तक आपका आदमी CM नहीं बना क्यों नहीं बना वो इसलिए नहीं बना कि आपने एकता नहीं दिखाई जब राम निवास मिर्धा जी चुना लड़े CM का तो उस वक्त वो दो वोट से हरे और चार जाट मेंबर्स ने वोट क्रॉस किया दूसरी तरफ दिया अगर वो दूसरी तरफ ना देते तो मिर्धा जी चीफ इनिस्टर बन गए होते तो एकता होगी तो बनोगे और मैं आपको अस्वस्त करता हूँ कि इस बार हम ये संगर्ष करेंगे कि आपका चीफ इनिस्टर बने और ये कोई मांग हमारी नाजाइज नहीं है हमारी जाइज मांग है ये तो जो सततर में जो सरकार बनी थी चरण सिंग जी उस वक चाहते के कुम्हरा माय आयो जी को चीफ मिनिस्टर बना दें लेकिन उसमें हमारे बड़े थे देविलाल जी वो कुछ तिकडम कर गए अपने लिए अपने पोते को MLA बनवाने के लिए उन्होंने बहरों सिंग जी से समझाओता कर लिया वरना उसी बार बन गया होता इसके बाद तो इन में फूट पड़ गी कोई कहीं है कोई कहीं है कोई कहीं है अब अगर ये इकटा रहेंगे तो आपका CM जरूर बन जाएगा कोई दिक्कत की बात नहीं है और मैं हाला के मेरे पैरों में बहुत चोट है ठीक हो जाएगी तब तक मैं राइस्थान में घूमूँगा और सब जगे कोशिश करूँगा के जाद है जाद है आपके लोगों के टिकेटों सारी पार्टियों मेरी पहचान है और इसके बाद आपका आदमी Chief Minister बने बहुत बहुत धन्यवाद Thank you